आप लोग अपनी स्क्रीन पर एक कॉपी देख रहे हैं। ये कॉपी है अरविंद प्रताप सिंह की। ये 2017 में upsc में सिलेक्टेड हैं और आप देखेंगे ये हिंदी मीडियम से थे और इनकी रैंक थी 161वीं। इनकी कॉपी को देखकर इन्होंने जिस तरह से निबंध लिखा हुआ है उसको देखकर आप लोग भी शुरुआत कर सकते हैं और इनकी कॉपी को देखकर आप लोग कुछ सीख सकते हैं। और देखिए upsc में अगर हम लोग निबंध की बात करें ना, तो आप देखेंगे तीन लाइनों में उसका सिलेबस कह लीजिए या निर्देश कह लीजिए, आप लोगों को कह दिया गया है कि उम्मीदवार को विविध विषयों पर निबंध लिखना होगा। उनसे अपेक्षा की जाएगी कि वे निबंध के विषय पर ही केंद्रित रहें और अपने विचारों को सुनियोजित रूप से व्यक्त करें और संक्षेप में लिखें। प्रभावी और सटीक अभिव्यक्ति के लिए अंक प्रदान किए जाएंगे। निबंध की गम-, निबंध की तैयारी को गंभीरता से लिया करिएगा। बहुत सारे लोग नहीं लेते हैं और इसलिए आप देखते हैं कि 20 से 30 नंबर भी आते हैं, 40 नंबर आ जाते हैं उनके 250 नंबर में से। और बहुत सारे लोगों के आप देखिए 160, 165, 170 नंबर तक आ जाते हैं, 175 नंबर तक ले आते हैं। और upsc में आप जानते हैं कि एक नंबर से आपकी रैंक नीचे आ सकती है और एक नंबर से आपकी रैंक ऊपर भी जा सकती है। अच्छा स्कोर किया जा सकता है निबंध में अगर आप लोग थोड़ी भी गंभीरता इस पर दिखा लें तो। आप लोग जी के जी एस पढ़ते रहते हैं, विभिन्न सामाजिक जो मद-, मुद्दे रहते हैं, सामान्य मुद्दे रहते हैं, उन पर समझ आप लोग विकसित रहते ही रखते रहते हैं उस पर। बस आपको क्या करना है, प्रैक्टिस करनी है निबंध लिखने की, कला आनी चाहिए आप लोगों को निबंध लिखने की। और कहते हैं ना कि जो निबंध की भाषा होती है बड़ी सरल होनी चाहिए और भाषा निबंध की जान होती है, ये भी याद रखिएगा आप लोग। और देखिए जो भी आप सब्जेक्ट चुन रहे हैं, दो निबंध लिखने होते हैं upsc में 1000 से 1200 शब्दों में। जो भी आप लोग विषय चुन रहे हैं, जो सब्जेक्ट आप चुन, चुन रहे हैं निबंध के लिए, उसके आसपास ही आप लोगों को लिखना है, उससे भटक नहीं जाना है, ये भी याद रखिएगा। और जब आप लोग ओपनिंग पैराग्राफ शुरू करते हैं ना, निबंध तो हमेशा पैराग्राफ में लिखा जाता है, तो उस विषय को आप लोगों ने क्यों चुना है और इस विषय का क्या बैकग्राउंड है, ये लिख सकते हैं। या आप लोग किसी उदाहरण से शुरू कर सकते हैं, कोई कोट्स है, कोई लाइनें हैं, उससे भी आप लोग शुरू कर सकते हैं। फिर बीच का भाग रहता है, मेन बॉडी कह देते हैं। विकास इसका आप देखते हैं कि 80 से 85% भाग में वो रहता है। पॉइंट चुन लें, उसमें सामाजिक, आर्थिक, सांस्कृतिक, राजनीतिक सभी पॉइंट देख सकते हैं। करंट को ध्यान में रखिएगा। अगर कोई कहीं कुछ लिख रहे हैं आप, गरीबी पर आप कुछ लिख रहे हैं, कोई रिपोर्ट आई हुई है, तो उस रिपोर्ट का उल्लेख कर सकते हैं। समझ रहे हैं आप लोग, जिस टॉपिक के बारे में लिख रहे हैं उससे जुड़ी हुई कोई भी संस्था अगर रिपोर्ट जारी करती है तो उनका उल्लेख कर सकते हैं आप। लास्ट में अपना निष्कर्ष दे सकते हैं। तो इस तरह से शुरुआत करेंगे आप लोग।
तो इस कॉपी को हम लोग देखते हैं और प्रैक्टिस करते रहिए। मैं बार बार कह रहा हूं, माँ के पेट से सीखकर कोई नहीं आता है, आप प्रैक्टिस करते रहेंगे। और मैं कहता हूं कि शुरुआत आप लोग इस तरह से कहिए कि जो आपको कॉपी देख रहे हैं ना, ये इसमें जो निबंध इन्होंने लिखे हुए हैं इसी को लिखिए, आप अपनी कॉपी पर उतारना शुरू करिए। और जब आप लोग आंसर लिखते हैं ना किसी क्वेश्चंस का, तो आप लोग सामने किताबें रख, रख लिया करिएगा, उनसे निकाल निकाल के पॉइंट अपनी कॉपी पर उतारा करिएगा। मैं कहता हूं कि कॉपी पर उतारना, एक जगह इकट्ठा करना तो आ जाना चाहिए आप लोगों को। आगे आप मास्टर बन जाइए आंसर राइटिंग के और निबंध के, तो ये काम आपको थोड़ी करना होगा, थोड़ा आपको भी गंभीरता से ध्यान देना होगा। देखिए, और परीक्षा का माध्यम हिंदी है, विद्यार्थी के हस्ताक्षर हो गए। ये अनुदेश जरूर पढ़ लिया करिएगा। प्रश्नों के उत्तर देने से पहले निम्नलिखित प्रत्येक अनुदेश को कृपया ध्यानपूर्वक पढ़ें। और इसमें आप देखिए, प्रवेश पत्र में प्राधिकृत माध्यम में लिखन निबंध लिखना आवश्यक है। इस माध्यम का स्पष्ट उल्लेख प्रश्न सह उत्तर पुस्तिका के मुख्य पृष्ठ पर निर्दिष्ट स्थान पर करना आवश्यक है। प्राधिकृत माध्यम के अलावा अन्य माध्यम में लिखे गए उत्तरों को अंक नहीं दिए जाएंगे। अरे भाई, आपका हिंदी मीडियम है तो हिंदी में ही आप लोग निबंध लिखेंगे या संस्कृत में लिख देंगे? संस्कृत में लिख देंगे तो नंबर नहीं मिलेंगे। प्रश्नों के उत्तर निर्दिष्ट किए गए शब्द संख्या के अनुसार होना चाहिए। प्रश्न शब्द प्रश्न सह उत्तर पुस्तिका में खाली छोड़े गए कोई पृष्ठ अथवा पृष्ठ के भाग को पूर्णता काट दें। इस तरह से आप काट सकते हैं। अब आप लोगों का यह सवाल रहता है कि मान लीजिए कि हमें हजार से बारह सौ शब्दों में एक निबंध लिखना है, अगर हमारे साढ़े नौ सौ शब्द रहते हैं तब क्या होगा? या हो सकता है कि साढ़े बारह सौ शब्द चले जाते हैं, तेरह सौ शब्द चले जाते हैं, तब क्या होगा? मेरा मानना है, देखिए ऐसा, और कुछ लोगों से बात कर कर भी मालूम चलता है कि अगर निबंध आपका क्वालिटी है ना, निबंध प्रभावशाली है ना, तो शब्द ज्यादा कुछ मायने नहीं रखेंगे। अगर साढ़े नौ सौ शब्द हुए तब भी अच्छा निबंध माना जाएगा आपका और अच्छे नंबर दिए जाएंगे। तो ज्यादा आपको बस क्वालिटी पर ध्यान देना है, समझ रहे हैं आप लोग थोड़ा। तो इसमें आप देखिए खंड ए और खंड बी में से प्रत्येक में से एक एक चुनकर दो निबंध लिखिए जो प्रत्येक लगभग हजार से बारह सौ शब्दों में हो। और मुझे लगता है कि शब्द एक एक शब्द तो नहीं गिनते होंगे, इतना तो मुझे लगता है समझ में भी आता है, और एक अंदाजा वो लगा लेते होंगे। और अच्छी भाषा रहेगी आपकी, भाषा पर पकड़ रहेगी, निबंध पर पकड़ रहेगी, तो मुझे लगता है कि ज़्यादा वो ध्यान भी नहीं देते होंगे शब्दों पर। उन्हें लगता होगा कि हज़ार से ग्यारह सौ बारह सौ शब्द हैं, वो आराम से समझ जाते होंगे। खंड ए, सेक्शन ए, इसमें आप देखते हैं कि चार टॉपिक दिए गए हैं और 125 नंबर का पहला सेक्शन में रहेगा आपका निबंध और 125 का ही दूसरा बी सेक्शन भी रहेगा, ठीक है। इस तरह से टोटल 250 नंबर का रहेगा।
तो इसमें चार सब्जेक्ट दिए गए विषय। इसमें आप देखिए योग, योग में योगा में बीमारी ही नहीं बल्कि अर्थव्यवस्था को सुधारने की भी क्षमता है। दूसरा टॉपिक कह रहा है कि अन्याय की कहीं भी मौजूदगी सर्वत्र न्याय के लिए खतरा है। तीसरा कह रहा है निषेध की राजनीति हम कम व्यवहारिक अधिक आदर्शवादी है। चार कह रहा है कि महिलाओं की भागीदारी से बढ़ता हुआ आर्थिक विकास की बात हो रही है। और इन टॉपिक पर आप लोग सोचा करिएगा, समझा करिएगा और आप लोग चुना करिएगा। उसके बाद आप लोग स्टडी मटेरियल को दिमाग में सोच लिया करिएगा, एक फॉर्मेट बना लिया करिएगा, उसके बाद आप लिखना शुरू कर दिया करिएगा। तो महिलाओं की भागीदारी से बढ़ता हुआ आर्थिक विकास, अब आप देखिए इन्होंने एक कविता से शुरू कर दिया है। पढ़िए गीता बनिए सीता, फिर इन सब में लगा पलीता, किसी मोर की, की बन परिणीता, निज घर बार बसाइए, होए कटीली लकड़ी गीली, आंखें सीली तबीयत ढीली, घर की सबसे बड़ी पतीली, भरकर भात पसाइए। रघुवर रघुवीर सहाय की एक कविता है, इससे इन्होंने शुरुआत की हुई है। एक काम आप लोग कर सकते हैं, देखिए जब भी आप लोग कोई कोट्स लिख रहे हैं, किसी की शब्दों को लिख रहे हैं, किसी ने उस टॉपिक के बारे में कुछ कहा हुआ है, महिलाओं की स्थिति के बारे में कुछ कहा हुआ है, तो उसको अगर आप उल्लेख कर रहे हैं तो उस व्यक्ति का नाम भी उल्लेख कर लिया कर दिया करिएगा, ठीक है, तो और अच्छा रहेगा। महिला होने की, विशेषकर भारतीय महिला होने की विडंबना को इन पंक्तियों में मार्मिक ढंग से व्यक्त किया गया है। और आदिम साम्यवाद जैसी यूरोपीय कल्पनाओं को छोड़ दें तो वास्तव में मानव सभ्यता के इतिहास में हमेशा ही महिलाओं को भेदभाव और बंदिशों का सामना करना पड़ा है। गार्गी, अपाला, घोषा जैसी विदुषियों का नाम अथवा आधुनिक विश्व में Golda Meir, Bandaranaike, Margaret Thatcher, Indira Gandhi के उदाहरण भी इस सत्र सत्र के को ढकने से में असमर्थ हैं कि परंपरा की दुहाई देकर महिलाओं को घर की सीमाओं में बंद रखा गया है। और आप देखिए परिवार को ही उनकी दुनिया बना दिया गया है और शिक्षा, स्वास्थ्य, पोषण में भी उन्हें पुरुषों का उच्चिष्ट ही मिला है। ये आप देखिए अच्छा प्रयास है इनका, सराहनीय है। तो ये टेस्ट देते हैं, उसके बाद कॉपी चेक होती है और इनमें कुछ सुधार होने की बात होती है, कहीं सुझाव देने की बात होती है तो उसका भी बात किया जाता है। इसीलिए कहा जाता है ना कि आप लोग मॉक टेस्ट दिया करिएगा, प्रीलिम्स के हों, मुख्य परीक्षा के हों, निबंध के हों, आपकी जो कमियां रहेंगी उनके बारे में बताया जाएगा। फिर कुछ तो सभ्यता के प्रकाश से और कुछ आर्थिक जरूरतों के दबाव बस धीरे धीरे व्यापक समाज और अर्थव्यवस्था में महिलाओं की भागीदारी बढ़ने लगी है। बीसवीं सदी में ये परिवर्तन प्रत्यक्ष रूप से दृष्टिगोचर होने लगे हैं। विकसित कहे जाने वाले ब्रिटेन ने 1918 में महिला महिलाओं को मताधिकार मती, मताधिकार प्रदान किया और विश्व युद्ध में महिला, महिलाएँ घर से बाहर निकली। अब हमारे समय में अर्थात उदारीकरण, निजीकरण और वैश्वीकरण के दौर में तो महिलाएँ हर क्षेत्र में अपने स्वप्न साकार करने के लिए उन्मुक्त रूप से उड़ान भर रही हैं। आप देखिए महिलाएँ हर जगह टॉप कर रही हैं, उन्हें मौका तो मिलने चाहिए। कुछ शर्तों के साथ 1928 में समान रूप से मताधिकार दिया गया, कभी उल्लेख कर सकते हैं यहाँ, इन्हें सुझाव दिया जा रहा है। आर्थिक विकास में महिला भागीदारी क्यों आवश्यक है, इस पर भी चर्चा करना है आपको। देखिए ये भी सुझाव दिया जा रहा है। भागीदारी के लिए महिलाओं की यह यात्रा मैं नीर भरी दुख की बदली उमड़ी कल थी मिट आज चली से प्रारंभ हुई थी और आज यह जिजीविषा अर्थव्यवस्था ही नहीं वरन समाज के हर क्षेत्र पर अपनी छाप छोड़ने के लिए आतुर है। तोड़ दो यह बंधन, मैं भी देख लूं उस ओर क्या है। इस पृष्ठभूमि में यह तो स्पष्ट है कि महिलाओं के रूप में आधी जनसंख्या को भागीदारी की जो स्वतंत्रता मिल रही है उससे आर्थिक विकास को गति दी है। पर साथ ही साथ हमें यह भी समझना होगा कि आर्थिक विकास की जरूरतों ने ही महिलाओं महिलाओं की आप देखेंगे कि स्वतंत्रता के लिए नए दरवाजे खोले हैं। अगर पितृसत्तात्मक मानसिकता को किसी ने सबसे ज्यादा बदला है तो अर्थ प्रधान होती संस्कृति नहीं। प्रसिद्ध नारीवादी जर्मन ग्रीर के शब्दों में पुरुष आज अधिक उदार दिख रहा है तो इसलिए नहीं कि उसने फेमिनिस्ट रवैया अख्तियार अख्तियार कर लिया है और बल्कि इसलिए कि आर्थिक दबाव ने उसे ऐसा करने के लिए मजबूर कर दिया है। हम इन दोनों पक्षों पर क्रमशः विचार करेंगे। और देखिए आप लोग देखते हैं कि एक रथ के दो पहिए माने जाते हैं, पुरुष और महिला को। आप सोचिए कि एक घर में अगर महिला भी कुछ काम करती है और पुरुष भी काम करता है तो उस परिवार की आर्थिक आर्थिक स्थिति सोचिए कहाँ होगी, महिला की स्थिति देखिए कहाँ होगी। और वस्तुतः आर्थिक विकास में महिलाओं की भागीदारी उसी क्रम में लगातार बढ़ती गई है जिस क्रम में शारीरिक श्रम का महत्व कम होता गया है। आज भी महिलाओं की भागीदारी कृषि उद्योग में अपेक्षाकृत कम है, क्योंकि सेवा क्षेत्र की तुलना में ये दोनों क्षेत्र अधिक श्रम गहन है। और फिर भी तकनीक के बढ़ते प्रयोग और शिक्षा के प्रसार ने कृषि के महिलाकरण की प्रवृत्ति को बढ़ाया है और इस प्रवृत्ति में प्रवृत्ति से आर्थिक विकास की को दोहरी गति मिली है। एक तो आप देखिए महिलाओं की कृषि में भागीदारी बढ़ी है और दूसरे कि पुरुष अधिक लाभदायक क्षेत्र में काम करने के लिए स्वतंत्र हुआ है। कृषि के साथ साथ महिलाओं की भागीदारी पशुपालन, स्वयं सहायता समूहों और कृषि से जुड़े कुटीर उद्योगों में भी बढ़ी है। भारतीय महिलाओं का लिज्जत पापड़, इला भट्ट का सेल्फ एम्प्लॉय विमेंस एसोसिएशन या फिर आनंद से प्रारंभ हुआ अमूल सहकारी आंदोलन, सभी इस भागीदारी और आर्थिक विकास के प्रत्यक्ष उदाहरण है। यहाँ कुछ इन्हें सुझाव दिया गया। वैश्विक संदर्भ में श्रम बल में महिला की भागीदारी एवं आर्थिक विकास की बात करिएगा। विकसित और विकासशील देशों में महिला श्रम बल भागीदारी व आर्थिक विकास में अंतर की भी चर्चा करें हम, और प्रभावकारी होगा आपका निबंध। विशेषकर भारत के परिप्रेक्ष्य में उद्योग क्षेत्र में महिलाओं की भागीदारी के वैसे अवसर सृजित नहीं हुए जैसी अपेक्षा थी। एक तो भारतीय अर्थव्यवस्था में सेवा क्षेत्र तेजी से आगे निकल गया है, दूसरी तरफ औद्योगिक क्षेत्र विशेषकर विनिर्माण क्षेत्र में रोजगार के अवसर ही कम सृजित हुए हैं। फिर भी आप देखेंगे कि निर्माण उद्योग और असंगठित क्षेत्र में महिलाओं की भागीदारी बड़ी है। यह विडंबना यह है कि महिलाओं के साथ होने वाले भेदभाव ने भी आर्थिक विकास को भी गति दी है और महिलाओं की भागीदारी ने जहां श्रम के विकल्प बढ़ाए हैं, वहीं महिलाओं को कम वेतन पर रखने की प्रवृत्ति ने श्रम को कृत्रिम रूप से सत्ता सस्ता बना रखा है। और उदारीकरण के इस दौर में महिलाओं की सर्वाधिक भागीदारी सेवा क्षेत्र में संभव हुई है और सेवा क्षेत्र ही भारत की वृद्धि का इंजन भी सिद्ध हुआ है। सेवा क्षेत्र में शारीरिक श्रम की कम आवश्यकता आवश्यकता होने, सुरक्षित कार्यदशाओं की उपलब्धता और महिलाओं में शिक्षा के बढ़ते स्तर व उनकी केयरिंग छवि ने इस क्षेत्र को और भी आकर्षक बनाया है। आज हॉस्पिटल से लेकर बैंकिंग, बीमा, पर्यटन, होटल, आउटसोर्सिंग, शिक्षा, कॉल सेंटर जैसे क्षेत्रों में महिलाओं की भागीदारी तेजी से बढ़ी है। उदाहरण के लिए भारत में अरुंधति भट्टाचार्य और चंदा कोचर जैसी महिलाएं बैंकिंग क्षेत्र में सर्वोच्च पद पर विराजमान हैं। हॉस्पिटलिटी इंडस्ट्री में तो महिलाओं की कुल भागीदारी पुरुषों से ज्यादा है। और अपने समय भी, इस समय भी अगर आप देखिए कोई महिला किसी पद पर है, जब आप लोग निबंध लिख रहे हैं तो उसका भी उल्लेख कर सकते हैं महिलाओं का। कुछ अन्य क्षेत्रों से संबंधित उदाहरणों का भी समावेशन कर सकते हैं यहाँ आप लोग। इंदिरा गांधी, सोनिया गांधी, साइना नेहवाल, दीपा कर्माकर, पीवी सिंधु इत्यादि की बात कर सकते हैं। महिलाओं की भागीदारी ने आर्थिक विकास को प्रत्यक्ष और परोक्ष दोनों ही रूप में गति प्रदान की है। परोक्ष रूप परोक्ष इस रूप में कि परंपरा से दी महिलाओं में बचत और परिवार में निवेश करने की प्रवृत्ति अधिक रही है और प्रत्यक्ष आप देखिए अधिक रही है और प्रत्यक्ष इस रूप में भी महिलाओं की भागीदारी से श्रम की उपलब्धता बढ़ी है, प्रतिस्पर्धात्मकता में वृद्धि हुई है और कार्यदशाओं में सुधार आया है। यहाँ एक और आयाम पर चर्चा अपेक्षित है। डैनियल गोलमैन के अनुसार जैसे जैसे उत्पादन के स्थान पर प्रबंधन को महत्व मिलेगा, वैसे वैसे श्रम के स्थान पर भावनात्मक बुद्धिमत्ता, इमोशनल इंटेलिजेंस का प्रभाव पड़ेगा और महिलाओं में स्वभावता भावनात्मक बुद्धिमत्ता पुरुषों से अधिक होती है। और इस रूप में इस रूप में अर्थव्यवस्था और आर्थिक विकास में महिलाओं की भागीदारी को रोकना अब संभव भी नहीं है। यहाँ पर यह प्रश्न पूछना भी आवश्यक हो जाता है कि क्या सामाजिक, सांस्कृतिक, राजनीतिक और पर्यावरणीय विकास के बिना आर्थिक विकास संभव है? सतत विकास की अवधारणा में महिलाओं की भागीदारी से क्या लाभ संभावित है? वास्तव में इसका उत्तर यही है कि आर्थिक विकास को सतत और दीर्घ जीवी बनाए रखने के लिए जरूरी है और कि इन क्षेत्रों में भी में भी महिलाओं की भागीदारी को प्रोत्साहन दिया जाए। उदाहरण के लिए राजनीतिक निर्णय निर्माण में भारतीय महिलाओं की भागीदारी उच्च संस्थानों में 11 से 12 परसेंट ही है। कहीं कन्या भ्रूण हत्या, भेदभाव, बलात्कार, दहेज हत्या वाले समाज में आर्थिक विकास की को कभी भी बंधन मुक्त वातावरण मिलने की संभावना नहीं है। वास्तव में आप देखेंगे, वास्तव में महिलाओं के प्रति होने वाले भेदभाव को भेदभाव को कम करने करके हम पूरे समाज को ही खुली हवा में सांस लेने में समर्थ बना रहे हैं। इको फेमिनिज्म की अवधारणा इसी का द्योतक है। यहाँ कुछ आप देखिए, इन्हें सुझाव दिया गया है। क्या कहा गया है? शैक्षिक स्तर, लिंगानुपात, शिशु लिंग लिंगानुपात, बाल विवाह, जिम्मेदारियों का दोहरा बोझ इत्यादि की भी चर्चा करें, ये कहा जा रहा है। ये आप देखिए, माँ और पत्नी के स्वस्थ समाज के निर्माण में महिला की भूमिका की भी चर्चा करें, यहाँ भी कहा जा रहा है। साथ ही हमें यह भी जानने की जरूरत है कि महिलाओं की बढ़ती भागीदारी से कुछ तत्कालीन समस्याएं भी उत्पन्न हो रही हैं। भारतीय समाज और परिवार का ताना बाना महिलाओं के त्याग और बलिदान पर भी टिका रहा है। अब महिलाओं के कामकाजी बनने से बच्चों और वृद्धों की देखभाल की समस्या सामने आ रही है। पारिवारिक विघटन और तलाक के मामलों में वृद्धि हो रही है। स्वयं महिलाओं को भी सॉफ्ट छवि वाले क्षेत्रों तक सीमित रखा गया है। और यहाँ सकारात्मक संकेत यही है कि धीरे धीरे पुरुष भी महिलाओं की बदलती भूमिका को समझकर अपना योगदान करने लगे हैं। अब आवश्यक है कि पुरुष अपने अपने कामकाज के साथ परिवार का पर भी ध्यान दें और महिलाओं का हाथ बटाएं। पुरुष और महिलाओं के सहयोग से ही हम आर्थिक विकास के साथ साथ मानव विकास में भी प्रगति कर सकेंगे। महिलाओं की भागीदारी से आर्थिक विकास को रफ्तार तो मिली है, पर यह रफ्तार जारी रहे। विकास सतत विकास में परिवर्तन परिवर्तित हो हो इसके लिए पुरुष और महिलाएं दोनों को संगक्ष संबद्धो साबो मनासी जानताम के भाव से सामाजिक निर्माण में योगदान देना होगा। नारी की इस छवि के माध्यम से समरस और प्रगतिशील समाज के सपनों को आकार साकार किया जा सकता है। जयशंकर प्रसाद के शब्दों में, नारी तुम केवल श्रद्धा हो, विश्वास रजत नग पग तल में और पीयूष स्रोत सी बहा करो जीवन के सुंदर समतल में। आपका प्रयास सराहनीय है। 125 में से आप देखेंगे इन्हें उनसठ नंबर दिए गए हैं। और ये सुझाव किए जाते हैं ना, जो सुझाव दिए गए ये भी इन्होंने फॉलो किए होते तो और अच्छा स्कोर इनका रहता। अब देखिए खंड बी है, इसमें भी आप लोगों को चार टॉपिक देखने को मिलेंगे, चार सब विषय देखने को मिलेंगे। इनमें से एक आपको चुनना है। पहला है भारत को पहले खाद्य सुरक्षा फिर परमाणु सुरक्षा की आवश्यकता है। दूसरा कह रहे जीएसटी सामान्यीकृत बाजार की ओर एक कदम। तीसरा कह रहा है भारत में भूजलीय क्षेत्रों का प्रबंधन थोड़ा किया गया है, अधिक किए जाने की आवश्यकता। चार कह रहा है ग्रामीण प्रकृति को बचाए रखते हुए गांव का विकास की बात हो रही है। अब आप देखिए इन्होंने कौन सा चुना है, चौथा चुना है, ग्रामीण प्रकृति को बचाए रखते हुए गांव का विकास।
तो ग्रामीण प्रकृति को बचाए रखते हुए गांवों का विकास विषय ऊपर से देखने में जितना साधारण प्रतीत होता है, वस्तुतः इसमें जटिलता की उतनी ही परतें अंतर्निहित हैं। यह विषय विषय परंपरा और आधुनिकता, विकास और पर्यावरण, सामुदायिक और नागरिक बोध जैसे जैसे द्वंद्वों को भी स्पर्श करता है और इसलिए आवश्यक है कि जिस ग्रामीण प्रकृति को बचाने की आवश्यकता का जिक्र किया गया है उसके संबंध में हम आधुनिक भारत के दो निर्माताओं महात्मा गांधी, बाबा साहब अंबेडकर के विचारों को समझने के बाद ही आगे बढ़े हैं। और आप देखेंगे कि ग्रामीण भारत के बारे में महात्मा गांधी का मानना था कि भारत तो उन्हीं छह लाख गांव में ही बसता है। सामुदायिक सद्भाव, अहिंसा और अपरिग्रह जैसे मूल्यों के कारण गांधी जी ने औद्योगिक दोनों होती सभ्यता में गांवों को अत्यंत आशा से देखते थे। वहीं डॉक्टर अंबेडकर का मानना था कि गांव पिछड़ेपन का भंडार है और वहां जातिगत पूर्वाग्रह, भेदभाव, हिंसा, अंधविश्वास, कर्मकांड जैसे अनेकों बुराइयां विद्यमान हैं। अतः आधुनिक सभ्यता के ज्ञान विज्ञान के आलोक में ही ग्रामीण भारत का विकास करना होगा। यहाँ आप देखिए इन्हें कुछ सुझाव दिया गया है। ग्रामीण आबादी, कृषि निर्भरता का उल्लेख करते हुए गांव के महत्व की चर्चा करें। इस द्वंद्व का ही परिणाम था कि तत्कालिक रूप से ग्राम पंचायतों संबंधी प्रावधान को नीति निर्देशक तत्व के अंतर्गत रखा गया। यद्यपि 1990 के दशक में आप देखिए तिहत्तरवें और चौहत्तरवें संविधान संशोधन के माध्यम से उसे मूर्त रूप देने का प्रयास किया गया। और ऐसा कहते हैं कि गांधी जी कुछ समय और जिंदा रहते तो संविधान में आप देखिए जो तिहत्तरवां संविधान संशोधन के द्वारा जोड़ा गया ना, वो उसी समय जुड़ जाता। खैर, उपरोक्त दृष्टि से यह भी जरूरी है कि हम ग्रामीण प्रकृति के ऐतिहासिक विकास को भी समझें। वस्तुतः ग्रामीण भारत की कल्पना बंद अर्थव्यवस्था वाले गांवों के समूहों के रूप में की जाती है, अर्थात को को निप होए हरमे कहानी के रूप में भारतीय गांव ऐसे कभी नहीं रहे। सिंधु सभ्यता के समय से ही शहरी और ग्रामीण इलाकों में संवाद चलता आ रहा है था। ब्रिटिश काल में भूमि और कृषि के वाणिज्यीकरण ने गांव के एकाकीपन को बिल्कुल ही समाप्त कर दिया। ऐसे में ग्रामीण प्रकृति की शहरी प्रकृति से बिल्कुल ही भिन्न और विपरीत छवि गढ़ना ठीक नहीं होगा। और इसलिए आप देखेंगे कि यह तथ्य भी रेखांकित करने योग्य है कि गांवों का विकास करते समय ग्रामीण प्रकृति को बचाए रखने की आवश्यकता तो है, परंतु आधुनिक ज्ञान विज्ञान से मिलने वाले लाभों के माध्यम से ग्रामीण प्रकृति में सकारात्मक बदलाव लाना भी हमारा कर्तव्य है। प्राचीन कालीन सभ्यताओं के उदय एवं विकास को ग्रामीण अर्थव्यवस्था के योगदान की चर्चा करें, यहाँ ये कहा जा रहा है। और यह दृष्टिकोण हमें गांव और शहरों, शहर दोनों को देखने की नई दृष्टि देता है। ऐसी दृष्टि जिसमें गांव और शहर दोनों अपने अपनी प्रकृति को सुरक्षित रखते हुए परस्पर पूरक बनकर उभरते हैं। यह दृष्टि हमें सिखाती है कि गांव का विकास करते समय उस सबको बचाए जाने की जरूरत है जो सकारात्मक है और उस सबको बदलने की जरूरत है और जो पिछड़ेपन का पर्याय भी है। ब्रिटिशकालीन भारत में ग्रामीण अर्थव्यवस्था में हुए परिवर्तनों की भी चर्चा करें।
उदाहरण के लिए सामाजिक रूप से आप देखिए ग्रामीण प्रकृति के उस तत्व को बदलने की जरूरत है जो जातिगत भेदभाव या ऑनर किलिंग की खबरें बनकर हमारे सामने आता है। और वहीं सामुदायिकता की भावना और सांप्रदायिक सद्भाव को बचाए रखने की जाने की जरूरत है। सांप्रदायिक हिंसा के लगभग सभी उदाहरण शहरी क्षेत्रों में ही संबंधित होते हैं, इन तथ्य को झुटलाया नहीं जा सकता है। आर्थिक क्षेत्र में आप देखें ग्रामीण भारत की सर्वाधिक महत्वपूर्ण भूमिका उसके अन्नदाता होने होने में है। वैसे ही भारत की 60 परसेंट से अधिक जनसंख्या कृषि और समृद्ध कार्यों में सल, सलान संलग्न है। इसी अर्थ में कवि पास ने लिखा है, क्या लिखा है देखिए, इस तरह की कविताओं का उल्लेख कर सकते हैं आप लोग। भारत मेरे सम्मान का सबसे महान शब्द जब इस्तेमाल होता है से सभी शब्द अर्थहीन हो जाते हैं, पर यह भारत किसी दुष्यंत से संबंधित नहीं वरन खेतों में दायर है जहां अन्न उगता है, सेंध लगती है, जहां आज भी कोई किसान पेड़ की छाया देखकर समय मापता है। और पर आज जब कृषि और किसान दोनों संकट में हैं तो जरूरी है कि कृषि को लाभकारी बनाने के साथ साथ कृषि पर अतिरिक्त दबाव को कम किया जाए। रोज विचलित कर देने वाली किसानों की आत्महत्या की खबरें ग्रामीण समाज में परिवर्तन पर जोर देती हैं। प्रतिवर्ष एक लाख से अधिक कृषि कृषक आत्महत्याएं एक राष्ट्र के रूप में हमारे लिए शर्मनाक हैं। इसलिए आवश्यक है कि कृषि संबद्ध उद्योगों का विकास किया जाए, अतिरिक्त श्रम बल को शहरी उद्योगों में लगाया जाए और गाँव में आप देखेंगे गाँव में भौतिक अवसंरचना अवसंरचना शिक्षा और स्वास्थ्य की सुविधाएं प्रदान की जाएं। कृषि प्रसंस्करण उद्योग उनका एक बेहतर संगम है। और आप देखिए राजनीतिक, सांस्कृतिक, वैचारिक रूप से देखें तो ग्रामीण भारत में आधुनिक शिक्षा आधुनिक शिक्षा, जागरूकता और डिजिटल कनेक्टिविटी और वित्तीय समावेशन से जहां एक तरफ समर्थकारी वातावरण का निर्माण किया जा सकता है, वहीं दूसरी तरफ पिछड़ेपन की शक्तियों से मुक्ति भी मिल सकती है। देखिए यहाँ भी इन्हें कुछ सुझाव दिया गया, इन पर भी पढ़ लिया करिएगा। आज़ादी के पश्चात ग्रामीण विकास हेतु किए गए प्रयासों की चर्चा करें और आर्थिक, चलिए अच्छी बात है, आर्थिक सुधारों के पश्चात ग्रामीण क्षेत्रों में सकारात्मक परि, सकारात्मक परिवर्तन तथा विषमता, पर्यावरण ह्रास इत्यादि की चर्चा भी करें। या आप देखिए ग्रामीण भारत में परिवर्तन लाने के लिए भारत सरकार द्वारा संसद आदर्श ग्राम योजना, पीएम आवास योजना, स्वच्छ भारत मिशन, ग्रामीण प्रधानमंत्री कृषि सिंचाई योजना, प्रधानमंत्री फसल बीमा बीमा योजना की बात हो रही है, मृदा स्वास्थ्य कार्ड, ई नेम, साक्षर भारत, प्रधानमंत्री ग्राम सड़क योजना आदि का उद्देश्य वास्तव में ग्रामीण भारत की प्रगति को प्रकृति को सुरक्षित रखते हुए आधुनिक विकास की सुविधाएं उपलब्ध कराना है।
अब आप देखेंगे कि ग्रामीण भारत पर चर्चा के क्रम में हमें शहरी भारत की ओर भी दृष्टिपात कर लेना चाहिए। शहरी भारत के लिए कवि केदारनाथ सिंह ने सटीक ही कहा है कि वह शहर की जिसकी जिद है सीधी सादी, ज़्यादा से ज़्यादा सुविधा, सुख, आज़ादी, तुम कभी देखना इसे सुलगते क्षण में, यह अलग अलग दिखता है हर दर्पण में। आज शहरों को जनसंख्या का दबाव, अवसंरचना की कमी, प्रदूषण से लेकर अपराध, अविश्वास, पारिवारिक विघटन जैसी समस्याओं का सामना करना पड़ता है। दिन प्रतिदिन ये समस्याएं और गहरी होती हैं। जो नागरिकता बोध शहरी भारत में ने अर्जित किया है वह भी एकांगी है। ऐसे ना, ऐसे नागरिकता बोध पर व्यंग करते हुए अज्ञेय ने लिखा है कि सांप सांप तुम सब हो तो हुए नहीं, नगर में बसना भी तुम्हें नहीं आया। एक बात पूछूं उत्तर दोगे, फिर कहाँ सीखा डसना, विष कहाँ पाया। देख रहे हैं आप लोग। इस रूप में आज आवश्यकता है कि शहर और शहर और गांवों को एक दूसरे का पूरक मानकर उनके स्वभाव में मूलभूत परिवर्तन किए बिना विकास के लाभों का विवरण हो। एपीजे अब्दुल कलाम द्वारा प्रस्तावित पूरा मॉडल इस दिशा में समाधान उपलब्ध कराता है, जहां शहर और गांवों के स्वभाव को अक्षुण्ण रखते हुए संपर्क पर जोर दिया दिया है। यह सम, संपर्क अच्छा प्रयास है। देखिए, यह संपर्क आर्थिक, सामाजिक सामाजिक के साथ साथ वैचारिक भी होगा। तभी हम ऐसे भारत के निर्माण में सक्षम होंगे जो गांधी और अंबेडकर दोनों के सपनों पर खरा उतरेगा। ये आप देखिए 125 में से इन्हें 48 नंबर दिए गए। इस तरह से आप देखेंगे टोटल इनके नंबर कितने मिले हैं 250 नंबर में से। 250 नंबर का था ना, तीन घंटे का समय मिलता है आपको, 107 नंबर मिले हैं। कितने? 107 नंबर मिले। और जो सुझाव दिए जा रहे हैं, जो कमियां इनकी बताई जा रही हैं, उसको पूरा करते तो और अच्छा स्कोर रहता है इनका। तो आप लोग शुरुआत करिए, थोड़ी मेहनत करिए, मैं कहता हूँ और अच्छा स्कोर किया जाएगा, इसमें कोई दोहरा नहीं होनी चाहिए। ठीक है, मेरी तरफ से शुभकामनाएं हैं, आप लोग ईमानदारी से मेहनत करिए और आगे बढ़िए। ठीक है, और, और क्या है, मेरी तरफ से शुभकामनाएं ही है। और 100% दीजिए तो आपका रिजल्ट भी 100% अच्छा ही रहेगा, पॉजिटिव ही रहेगा, यकीन मानिए। और आगे चलकर आपकी कॉपी भी मैं देख रहा हूँ और बच्चों को बता रहा हूँ कि देखिए इस तरह की कॉपी लिखी जाती है, तो ये काम उदाहरण आप भी पेश कर सकते हैं। ठीक है, धन्यवाद।